कि दोस्तों आज के इस पडिकुलर वीडियो में हम डिसकस करने वाले आए कि हम एमजोन पर ए प्लस कंटेंट या फिसे एनहेंस ब्रैंड कंटेंट पर बोलते हैं वह कैसे जुगा वह क्रियेट का सकते हैं अपने की बार देखा होगा जब हम एमजोन पर कोई भी प्रोड़क कुल करते हैं तो अब ब्लस कंटेंट अगर हम एंपनी में डालते हैं तो उसका benefit यह होता है कि एक तो customers को हम अपना product जो हो ज्यादा अच्छे तरीके से समझा सकते हैं visuals के साथ में images के साथ में अच्छे तरीके से जो हो समझा सकते हैं साथ ही साथ कहीं ने कहीं SEO में और बाके सब चीजों में इसका थोड़ा बुझा हो benefit हमें मिलता है तो यह recommended होता है कि अगर हम Amazon पर कोई प्रोड़क्ट लिस्ट कर रहे हैं तो बेटर यही रहता है कि हम उसका NS brand content या फिर A plus content जो हो create करें ताकि product detail पर हमारा अच्छा बने देखने में अच्छा लगे better understanding for customers को product के बारे में समझ पाए कि भी action में product जो हो कैसे function करता है या फिर कैसे जो काम करता है तो पूरा detail में हम इस वीडियो में समझने वाले है कि A plus content जो हो हम कैसे create कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे एक product है जो Amazon पर लिस्ट हो रखा है अगर हम उसकी description यहाँ पर के लिए कैसे create कर सकते हैं तो इसके लिए हम simply जाते हैं अपने Amazon के seller central में seller central में यहाँ पर menu वाले option में हमें advertising में option मिलता है A plus content manager का A plus content manager में अगर हम यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर साइड में हमें option मिलता है starting A plus content यहाँ पर हमें वो content दिखाता है जो हमने already अगर को request करके रखा हुआ या बना के रखा हुआ तो वह दिखाता है यहाँ पर current status जो उसका आता है चीक है उसके बाद में side में हमें option मिलता है start creating A plus content इसके ओपर हम simply जो हो क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद में देखे दो option हमें मिलते एक तुप है enhanced product description का उसके बाद में है additional content type में यहाँ पर आता है brand story का तो हम brand story भी जो है वो बना सकता है जैसे मालीजे हमारा registered brand है और हम brand की story जो हो product की description में दिखाना चाहते हैं जहाँ पर हमारा brand कैसे शुरूब हुआ उससे related कोई भी story अगर हमारी है जैसे मालीजे कहां से हमको idea कुछ भी brand की story जो अगर हमारी रहती अब देखे brand story और इसमें module जो हो सेम ही रहते है brand story का एक अलग से description में हमें option मिल जाएगा brand story का और वहां पर उसके अलावा हम a plus content भी जो एड़ कर सकते हैं तो हम इसमें जो simply product के लिए a plus content create करने जा रहा है तो हम create basic पे जो हो click करेंगे अब यहाँ पर देखे सबसे पहले हमे जो हम सेलेक्ट का सकते है content type में ebc हो गया ebc मतलब enhanced brand content status भी draft में है यह applied a assign का मतलब होता है यह कितने a assign पर हम जो उसको apply करने जा रहे हैं जैसे कि माल यह बहुत सारी products है जिनके उपर same content जो हो apply होने वाला है तो हम यहाँ पर सबके उपर जो हो यह apply कर देंगे last activity date यहाँ दिखा रहा है उसके बाद में यहाँ पर देखे नीचे module का option आ रहा है यहाँ पर editor है यहाँ पर preview है editor में basically हम edit करेंगे preview में जो है वो हमें पूरा बताएगा कि यह दिखने में कैसा होगा तो simply हम जो एड मोडूल पर click करते हैं जितने भी available modules है वो हमें सारी यहाँ पर दिख पर इमेज और टेक्स्ट जहां पर चार इमेज रहेगी और नीचे जो उनका टेक्स रहेगा heading के साथ में यहाँ पर standard image and light text overlay extended image रहेगी और उसके उपर टेक्स्ट जो है वो overlay में show होगा तीक है यहाँ पर light text होगा यहाँ जो dark text overlay पे show होगा उसके बाद में अलग अलग तरीक description अगर हम दिखाना चाहते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं अपने design के coding यहाँ पर standard company logo वाला जो मोडूल हो यहाँ पर एड़ करते हैं तो एक मोडूल जो यहाँ पर एड़ हो गया तो यहाँ पर देखिए इमेज हम upload कर सकते हैं 600 और 180 पा इसका ratio होना चाहिए हम यहाँ स क्लिक करके image upload कर सकते हैं तो हमने क्या करका है कि हमने जो मोडूल है उसके इसाप से पुछ banners वगरे design करके रखे हुए है बैनस डिजाइन करने के लिए हमने जो software यूज में लिया है वो है canva तो canva में क्या है हम simply banners वगरे design कर सकते हैं तो यहाँ पर canva में जो हमने जैसे ए प्लोड करने के लिए इसके उपर क्लिक करेंगे यहाँ पर सकते हैं अब देखें यहाँ पर पहले कि अपनी प्रोड़क्स की images थी ना जो हमने अप्लोड करके रखी हुए थी प्रिवेसली वो सारी यहाँ पर शो कर देता है ठीक है 224 assets यहाँ पर अप्लोड हो रखी है मतल एडिकर इसका में इसको यहाँ पर देखेंगे तो यह उसके बाद में यहाँ पर हमने करके देंगे उसके बाद में दूसरा मोडूल उसके और तो सलेक्ट करते हमèceिहां को क्या हैं ? सब्सक्रालिक पिखर हैं को मिलंगा है ा गौण पहले हम सब्सक्राइब ॹार्ट के फिले करना है यहाँ प्रोड़्य शगर चीह हमचे का हो नहीं ह片 सब्सक्राइब भी अगर एक प्लस कंटेंट रिटी करने जा रहे हैं तो यह रिकमेंडे रहता है कि आप पहले से पूरा नियुक्त डियार करने कि आपको डिस्क्रिप्षिन डालना है क्या क्या पूंट्स जो हो आपको लिखने प्रोड़क्स के बार में वह सब पहले है आप लिख लेंगे तो उसके उपर work कर लेंगे तो easy रहेगा और बढ़िया रहेगा कि हमको idea होगा कि भी कौन से कौन से चीजें जो वो हमें describe करनी है प्रोडक्स से related ठीक है तो यहां पर भी हमने पहले से content जो लिखके रखा हुआ है तो हम one by one content जो यहां पर डाल देते हैं यहां पर सबसे पहले इमेज अफलोड कर दी है अब इस image के जो भी keywords है वो हम डाल देते हैं चीक है उसके बाद में हम यहां पर headline जो है वो इसके डाल देते हैं इसके बाद में यहाँ पे headline और body text डाल देते हैं, इसके बाद में fourth headline हो गई, और यहाँ पे body text जवह हमने डाल दिया, तो हमने basically क्या किया था, जो है वो एक standard company logo का जो banner हो select किया था, वहाँ पे हमने यह banner डाल दिया, उसके बाद में हमने यहाँ पे headline डाल दी, तो में फैर्टोga भेना सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब अब मेरते हैं और हम उल्सक्राइब करेंगे अधाती हैं आगसे देऊ यहां से हम इसमें भीज जीक है यह से हमने ranking णाल दिये किया पाही है जो ह हुआ है कि सबसी सब्सक्राइब में बहुँत बर अध пр nego इमेजेज जो है वो डाल के और यहां पर अलग अलग जो colors की layers डाल के कुछ थोड़ा सा इसको स्टैलिस मिनाने की कोशिश किया और इसको जो हो यहां पर हमने अपलोड कर दिया ठीक है पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देखे कुछ इस तरीके से जो हो हमारा a plus content हमारी product की description में हमें शोग होगा तो उपर यह बैनर आगया उसके बाद में चारी इमेजस आगी इमेजस से रिलेटेड जो भी description हमने डाली थी वह यहां पर आगी ठीक है उसके बाद में यह main headings आगी और उसके बाद में यह final image हमने डाली थी इमेजस ओवर लेके साथ में तो इसके उपर टेक्स्ट आए तो ऊवरलेपिंग ना हो टेक्स्ट भी पढ़ने में और थोड़ा सा अच्छा भी जो लगे ठीक है तो कुछ इस तरीके से हमारा a plus content जो होगा अगर हमें इसमें कुछ भी change करना है तो आपस हम editor में आएंगे औ तो हम simply यहां से कर सकते हैं अब हमारा यह लग बग मुझे लग रहा है कि final है अब हम इसको क्या करते हैं next option आता है apply to a sign हम इसको save भी कर सकते हैं एक बार हम आदा काम करके छोड़ भी सकते हैं जब हमें लगता है कि बात में कुछ चीज़ें और इमेज़ेंग होनी बाकी है तो हम उसको एक बडर जाफ्ट में save कर सकते हैं अगर हमारा content लिगना बाकि है कुछ तो हम इसको draft में save कर सकते हैं या फिर पहर हमें एक पर सहीँ ही लग रहा है कुछ और change करेंगे कुछ ideas आएंगे उसके सबसे टो भी हम जो उसको passe को सकते हैं बात भी हम जो उसको edit कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे next apply to ASIN वाले option पर click करेंगे तो यहां पर देखिए add ASIN का option हमें मिल रहा है तो यहां से हम जो simply ASIN डालके इसको search कर सकते हैं तो जो भी हमारे product का ASIN है जैसे माली जी यह हमारा product है और यह इसका ASIN हो तो हम यहां पर इसको ASIN को copy करेंगे और यहां पर ASIN पेस्ट करेंगे तो यहां पर product हमें दिखा दिया तो यह एक product जो हमने select किया है अब हम उसके बाद में क्या करेंगे apply content पर click करेंगे जैसे apply content पर click करेंगे your ASIN have been applied when you finish applying ASIN click review and submit तो जैसे हमने apply content पर click किया यहां पर देखिए ASIN जो हो आ गया हम इसको remove करना चाहिए तो remove कर सकते है और अगर हम दूसरा ASIN add करना चाहिए तो उसको भी हम यहां पर type करके add कर सकते हैं जैसे कि हम यहां से add करते हैं दूसरा ASIN भी यहां पर ASIN को select किया और apply content पर click कर दिया तो यहां पर जब हम देखेंगे तो दो ASIN पर जो हो यह content apply हो गया है अब यहां पर हमें next option मिलता है review and submit क्लिक करेंगे लास्ट हमें यहां पर content details दिखा देता है यहां पर पूरी पूरी details जो वो इसकी आ गई है और यहां पर desktop version में कैसे दिखेगा और mobile version में कैसे दिखेगा वह भी यहां पर शोरा तो mobile युजर्स करते हैं शोपिंग के लिए तो mobile में ऐसा ना हो कि desktop में जब हम content को देख रहा है वहां पर तो बढ़िया लग रहा है लेकिन जब हम mobile में देख रहा है तो module चेंज होई जा रहे है जैसे कि कर देंगे यहां पर क्लिक कर देंगे यह और सकसे फुली सुपिंट फॉर आपर प्लीज रिमेंबर टो अपडेट यूर केटलोग कंटेंट इफ चैस्ट है तो हमारा जो कैटलोग है वह सब्मिट हो गया है उसके बाद में एक प्लस कंटेंट में जाएंगे तो यहां पर कि हमें शो कर देगा कंटेंट नाम कंटेंट टाइप लेंगेज और कितने एसाइन पर हमने अप्लाई किया है लास्ट मोडिफाइड क्या है और करेंट स्टेटस क्या है यह अपरूट जो है वो चुका है तो इस तरीके से हम अपनी कैटलोग के लिए या प्रोड़क्ट आवाद